हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? दोस्तों, आज मैं आपके लिए एक बहुत ही रिसर्च करके एक वीडियो बना रहा हूं। इस वीडियो को देखकर आप अगर संगणक की भर्ती के लिए तैयारी करना चाहते हैं या आपने अपना मन अभी भी नहीं बनाया है तो इस वीडियो को देखने के बाद आप ज़रूर अपना मन बना लेंगे। मैं आपको इस वीडियो में बात करने वाला हूं संगणक भर्ती के बारे में कि ये वैकेंसी, इसका Syllabus, कौन-कौन अप्लाई कर सकता है, एग्ज़ाम की डेट 14 अक्टूबर आ चुकी है, कैसे आपको तैयारी करनी है, पार्ट वन, पार्ट टू, ए और बी, टोटल 100 नंबर का ये पेपर आपका होने वाला है। 100 में से कितने नंबर लाने हैं, 2021 के अंदर भी 250 पदों पर संगणक की भर्ती आई थी, उसके अंदर कट ऑफ क्या गई है, पूरे विषय पर इस वीडियो में आपसे बात करूंगा। ये वीडियो आपके लिए बहुत इम्पॉर्टेंट है। अगर आप एक गवर्नमेंट जॉब चाहते हैं 2023 के अंदर तो ये बहुत ही ज़्यादा इम्पॉर्टेंट आपके लिए रहने वाला है। सीईटी में आएगा या नहीं उसके ऊपर भी डिस्कस करूंगा। तो दोस्तों, सबसे पहले मैं आपसे संगणक भर्ती के बारे में डिस्कस करता हूं। कंप्यूटर की वैकेंसी है, संगणक की वैकेंसी है, कोई भी टाइपिंग टेस्ट नहीं होगा, ये बात ध्यान रखो। क्योंकि क्या होता है, जैसे ही हम बात करते हैं किसी भी कंप्यूटर की वैकेंसी के लिए तो सबसे पहले हमारे माइंड में आता है कि इसमें टाइपिंग टेस्ट होगा। जैसे अगर मैं बात करूं एलडीसी की, जैसे मैं बात करूं आईए की, इंफॉर्मेशन असिस्टेंट, दोनों के अंदर टाइपिंग टेस्ट है। लेकिन इस संगणक भर्ती के अंदर कोई टाइपिंग टेस्ट नहीं होगा। और साथ ही सबसे अच्छी बात कि ये सीईटी यानी कि कॉमन एलिजिबिलिटी टेस्ट के अंदर शामिल नहीं है। जिन्होंने भी 2023 के अंदर सीईटी का फॉर्म नहीं भरा है, सीईटी का एग्ज़ाम नहीं दिया है, उनके लिए गोल्डन अपॉर्चुनिटी है, वो सीधा जो है संगणक के लिए अप्लाई कर सकते हैं। Salary की बात करूं, Salary बहुत अच्छी मिलेगी, को 35 से अड़तीस हजार की Salary आपको इसके अंदर देखने को मिल जाएगी। Salary का लेवल बहुत अच्छा है, बहुत अच्छी पोजीशन है और Salary अच्छी मिलेगी, इसलिए ही थोड़ा पेपर का लेवल ज़रूर टफ मिलेगा। अगर आपने अभी ई ओ आर ओ का पेपर देखा है दोस्तों, ये था कि ई ओ आर ओ का पेपर टफ आता है, लेकिन इस बार ई ओ आर ओ के पेपर में राजस्थान जीके वाला जो पार्ट था वो बहुत इजी था। अब मैं बात करने वाला हूं संगणक भर्ती। संगणक भर्ती के अंदर आपको किस तरीके से डिवाइडेशन देखने को मिलेगा।
इसके अंदर आपको कितने सब्जेक्ट पढ़ने पड़ेंगे? तो पहला सब्जेक्ट है जीके। जीके जो है वो 30 नंबर का रहेगा। दूसरा पार्ट जो रहेगा वो 70 नंबर का। दूसरे पार्ट के अंदर मैथ आएगी, इकोनॉमिक्स रहेगा, स्टेट रहेगा और कंप्यूटर रहने वाला है। दोस्तों पूरा एनालिसिस करके बताऊंगा कि कैसे आप अपने मार्क्स को इस एग्ज़ाम के लिए ला सकते हैं, क्या करना है आपको जिससे आप इस एग्ज़ाम को क्रैक कर पाएँ। तो दोस्तों क्या रहेगा, मैथ, इकोनॉमिक, स्टेट और कंप्यूटर, ये चार सब्जेक्ट मिलाकर 70 नंबर का। Part one thirty, part B seventy, total hundred number का पेपर रहेगा। अब 100 नंबर में से 2021 की कट ऑफ बताऊं तो 2021 की जनरल की जो कट ऑफ थी वो थी 66। 66 मार्क्स जो है वो जनरल की कट ऑफ थी और एस सी एस टी की सबसे मिनिमम 40, यानी कि जो मिनिमम 40 नंबर वाला है एस सी एस टी में वो पास कर रहा है। और 66 गई थी किसकी, जनरल कैटेगरी से। अगर आप जनरल कैटेगरी से हैं तो अगर आप 66% लेकर आते हैं तो आपका सिलेक्शन हो गया था। इस बार की कट ऑफ पिछली बार की कट ऑफ से ज़्यादा फर्क नहीं रहेगा, पेपर का लेवल सेम रहेगा, तो कट ऑफ भी आपकी सेम ही रहने वाली है। ऐसा नहीं है कि दोस्तों फिक्स है ये कट ऑफ, मैं इसलिए आपको बता रहा हूँ जिससे आपके अंदर एक मोटिवेशन रहे, आपको पता रहे कि किस-, कितनी कट ऑफ पिछली बार गई थी तो मेरे को उसके हिसाब से तैयारी करनी चाहिए। अब मेरी बात को ध्यान से सुनिएगा दोस्तों, मैं आपको पूरा एनालिसिस करके बताऊंगा। सबसे पहले मैं जीके की बात करूं, यानी कि जीके के अंदर तीन पार्ट रहेंगे। पहला रहेगा हिस्ट्री, दूसरा रहेगा जियोग्राफी और तीसरा रहेगा करंट अफेयर्स। हिस्ट्री के 10 क्वेश्चन, उसके बाद जियोग्राफी के 10 क्वेश्चन। जियोग्राफी जो है इकोनॉमिक्स से रिलेटेड रहेगा, ठीक है। उसके बाद करंट अफेयर्स के 10 क्वेश्चन, तो 30 नंबर का ये पार्ट रहेगा। और इस 30 नंबर के पार्ट को कवर करने के लिए अगर आप मैक्सिमम एक महीना दे दो तो आप इस 30 नंबर में से 25 नंबर आराम से ला सकते हो। 14 अक्टूबर को आपका एग्जाम होगा, आपके पास सफिशिएंट टाइम है प्रिपरेशन के लिए। सरकार आपको सफिशिएंट टाइम दे रही है। संगणक का भर्ती, संगणक का पेपर पिछले साल भी हुआ था, कोई आउट नहीं हुआ था और बहुत जल्द इसका Result आने के बाद ज्वाइनिंग भी मिल गई थी। तो इस बार भी प्रोसेस सारा ऐसा ही रहेगा। इंग्लिश अगर आप जीके के अंदर 30 में से 25 नंबर ला सकते हो तो आप अपने आप को बहुत ही अच्छी सिचुएशन में समझ पाओगे। जीके की तैयारी करने के लिए आपको कोई बुक नहीं चाहिए, आप ऑनलाइन यूट्यूब के जरिए आराम से पढ़ सकते हो। यूट्यूब में राजस्थान हिस्ट्री पूरा मिल जाएगा, जितना यूट्यूब के अंदर राजस्थान हिस्ट्री दिया हुआ है उसमें से आप 10 में से आराम से 8% सही कर लोगे। अगर मैं आपको जियोग्राफी की बात करूं तो जियोग्राफी भी 8 क्वेश्चन आप सही कर सकते हो। करंट अफेयर्स की अगर मैं आपसे बात करूं तो करंट अफेयर्स आप ज़्यादा से ज़्यादा 8 से 6 महीने तक का याद कर लो, उसमें भी इम्पॉर्टेंट इम्पॉर्टेंट तो भी आप जो है 7 नंबर तक आराम से ले आओगे। तो ये जीके वाला जो पार्ट है इसमें 30 में से आप आराम से जो है 24 से लेकर 25 नंबर कवर कर पाओगे। अब मैं बात करता हूं ग्रुप बी की। ग्रुप बी थोड़ा सा डिफिकल्ट जरूर रहेगा, लेकिन ग्रुप बी को कैसे क्रैक करें इसकी बात सुनो। ग्रुप, ग्रुप बी के अंदर सबसे पहला सब्जेक्ट रहने वाला है स्टेट। स्टेट के लिए कम से कम 35 क्वेश्चन आपको देखने को मिलेंगे। स्टेटिक्स के अंदर 35 क्वेश्चन आपको मिलेंगे। मैथ की बात करूं तो मैथ में 10 और इकोनॉमिक्स के अंदर 15, टोटल आपको यहां पर 35 से 70 क्वेश्चन देखने को मिलेंगे। पार्ट बी 70 क्वेश्चन 70 नंबर का रहेगा, ठीक है। तो स्टेट में 35 क्वेश्चन, मैथ में 10, 15 क्वेश्चन इकोनॉमिक्स के और 15 क्वेश्चन आपके कंप्यूटर के। वापस ध्यान से बात को सुनना, कंप्यूटर के जो 15 क्वेश्चंस हैं उसमें एकदम बेसिक लेवल के प्रश्न आएंगे, यानी कि माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस, इंटरनेट से रिलेटेड ही प्रश्न पूछे जाएंगे, कोई भी हाई लेवल का प्रश्न नहीं पूछा जाएगा। तो इस 15 नंबर में से आप अपने 15 नंबर पक्के समझो, गलती हो भी जाती है तो 2 नंबर छोड़ दो, आप इसके अंदर 13 नंबर, 15 में से 13 नंबर आराम से ला सकते हो। 15 में से 13 नंबर जो है आप आराम से ला पाओगे, किसके अंदर, कंप्यूटर के अंदर। अब देखो दोस्तों क्या होता है, मैं ये मानता हूं कि इन 5-6 महीनों के अंदर आप स्पेशलिस्ट नहीं बन सकते हो, इकोनॉमिक्स एकदम अच्छे से नहीं आएगी और स्टेट भी आपको अच्छे से इन 6 महीनों में नहीं आएगी। इसके लिए तो पूरा बड़ा कोर्स है, उसको करने के बाद स्टेट और इकोनॉमिक्स अपने आप में ही बहुत ही हार्ड सब्जेक्ट माना जाता है। लेकिन मैं जो कहने वाला हूं उस बात को समझना। देखो मैंने आपको बोला है कि स्टेटिक्स के 35 क्वेश्चन आएंगे।
एक बात मानो, 35 के 35 क्वेश्चन हार्ड नहीं होंगे, 10 से 12 क्वेश्चन तो थोड़े इजी होंगे और उसके बाद क्योंकि पेपर का level easy to moderate level का ही रहेगा, तो 10 से 12 क्वेश्चन ऐसे होंगे कि अगर आपने पढ़ लिया तो आप सॉल्व कर पाओगे, और 7 से 8 क्वेश्चन थोड़ा सा अगर मेहनत की, कॉन्सेंट्रेट किया तो आप 35 में से 20 क्वेश्चन तो सही कर ही लोगे। उसके बाद मैं आपसे बात करूं मैथ, मैथ के अंदर आप 10 में से आराम से 4 से 5 क्वेश्चन सॉल्व कर लोगे। मैं तो 4 से 5 क्वेश्चन ही बोल रहा हूं कि मैथ आपको हार्ड लगती है, अगर आप 5 क्वेश्चन भी मैथ में कर लेते हो तो भी 50% आपके मार्क्स बनेंगे। इकोनॉमिक्स की बात करूं, 15 नंबर है इकोनॉमिक्स, यानी कि 15 क्वेश्चन पूछे जाएंगे। इकोनॉमिक्स में 15 में से केवल 8 क्वेश्चन ही आपको करने हैं, सही आपको 8 करने हैं। 15 में से 5 क्वेश्चन इजी होंगे, ये तो मानते हो, और थोड़ा सा और मेहनत करके 3 क्वेश्चन सही करने हैं। निगेटिव मार्किंग होने की वजह से जितने क्वेश्चन सही कर पाओ वो सबसे बड़ी कला रहेगी, वो ही सबसे बड़ा आपका अचीवमेंट रहने वाला है। अब बात करता हूँ टोटल नंबर की। हमें 66 नंबर चाहिए थे, कंप्यूटर में मैंने किए 14 और मैंने जीके में किए 25, तो ये हो गए 39। कितने हो गए दोस्तों? ये हो गए 39। अब मैं बात करूं मैथ में हमने किए हैं 4, इकोनॉमिक्स में मैंने किए हैं 8 और स्टेट के अंदर किए हैं मैंने 20। स्टेट के कुछ क्वेश्चन इजी रहेंगे तो 20 कवर कर पाओगे, तो टोटल हो रहे हैं यहाँ पे 32। 32 और 39 यहाँ पर आप देख पा रहे हो, आप आराम से आपका जो कट ऑफ रहेगी उसको कवर कर पाओगे। आप आराम से कट ऑफ को, कट ऑफ अपना, अपना खुद का स्कोर क्रिएट कर पाओगे। बस इसके लिए आपको थोड़ा सा कंसंट्रेट करना है। देखो दोस्तों, Syllabus को जितना तोड़ोगे, जितना बढ़ोगे, उतना Syllabus बढ़ता जाएगा। पहले आपके माइंड में ये क्लियर होना चाहिए पार्ट 1 से मुझे कितना नंबर लाना है। पार्ट 1 से आपको 25 नंबर लेकर आना है और पार्ट बी की बात करूं तो पार्ट बी से आपको जो है 46 मार्क्स लेके आना है। 70 में से 46 नंबर लाने की ही बात कर रहा हूं। 70 में से अगर आप 46 नंबर की 46 मार्क्स की तैयारी करते हैं तो आपका सिलेक्शन संगणक में होने से कोई नहीं रोक पाएगा। 2023 में ऐसी अपॉर्चुनिटी नहीं मिलेगी जिसमें कोई सीईटी नहीं, जिसमें कोई टाइपिंग टेस्ट नहीं, सीधा सिलेक्शन है।
कौन कौन फॉर्म भर सकता है, सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट, इसमें भी कंपटीशन आपको देखने को कम मिलेगा, क्योंकि सबसे बड़ा डाउट क्या है, इकोनॉमिक्स और मैथ जिसके पास है वो ही फॉर्म भर सकता है। बीकॉम वाले अलग हैं, बीकॉम वाले के लिए सबसे यूनिक अपॉर्चुनिटी है, जो भी बीकॉम का कैंडिडेट है उसके पास मैथ और स्टेट और इकोनॉमिक्स, मैथ ना हो लेकिन इकोनॉमिक्स और स्टेट दोनों सब्जेक्ट थे, ठीक है। लेकिन अब मैं बात करूं बीकॉम के अलावा कौन अप्लाई कर सकता है, जैसे कोई बीए का स्टूडेंट है, इकोनॉमिक्स से बीए किया है, वो अप्लाई कर सकता है। अगर कोई बीबीए कर रहा है, इकोनॉमिक्स है, वो अप्लाई कर सकता है। बीसीए वाले भी अप्लाई कर सकते हैं क्योंकि उनके भी मैथ सब्जेक्ट होता है। पीजीडीसीए, डिप्लोमा ये कोई भी अप्लाई नहीं कर पाएगा। ग्रेजुएशन के अंदर एक साल में इकोनॉमिक्स या स्टेट आपके पास होना चाहिए, तभी आप अप्लाई कर सकते हो। मैंने पूरा डिटेल में आपको समझा दिया है। इस एग्ज़ाम को आपको क्रैक करना ही है दोस्तों। आपको कोई भी डाउट हो तो आप कमेंट सेक्शन में कमेंट कर सकते हैं। अब मैं आपसे बात करूं कि कौन सी किताब आपके लिए बेस्ट रहेगी, तो सबसे पहले अपने 30 नंबर जो कि राजस्थान जीके के हैं उसके लिए कोई बुक नहीं चाहिए, यूट्यूब के अंदर बहुत मटेरियल है। और दूसरा 15 नंबर जो कि आपका कंप्यूटर है, तो 45 नंबर के लिए आपको कम से कम एक महीना देना चाहिए और ये 45 नंबर आप यूट्यूब के ज़रिए ही ला सकते हो, क्योंकि जितना ज़्यादा सुनोगे उतनी ज़्यादा चीज़ें याद रहेगी। और ये 45 मार्क्स में से अगर आप, मैं कह रहा हूँ, अगर आप अच्छा स्कोर कर लेते हैं तो आपका जो पार्ट बी है उसके लिए आप एक नॉर्मल किताब ले आना, उससे भी पढ़कर आप आराम से एग्ज़ाम को क्रैक कर लोगे। 45 में से 40 नंबर यहाँ आते हैं तो केवल मात्र आपको 26 से, आप तो 26 से 30 नंबर ही तो लाने हैं, इस 30 नंबर से आप आराम से एग्ज़ाम को क्रैक कर पाओगे। पिछली बार कट ऑफ 66 थी, आप 70 मान के तैयारी करो। अगर आपकी कट ऑफ 70 जाती है तो भी आपका सिलेक्शन हो जाना चाहिए। और एस सी एस टी के लिए तो बहुत ईजी है, 40 नंबर पे सिलेक्शन है, 100 में से 40 नंबर लाने पर ही आपका सिलेक्शन हो जाएगा। तो ये मैंने ओवरऑल आपको बता दिया है दोस्तों। कोई भी डाउट हो तो आप कमेंट सेक्शन में कमेंट करके पूछ सकते हैं। Thank you, have a nice day, bye bye.